एक बार की बात है, John नाम का एक दयालु किसान था। वह अपनी पत्नी और दो छोटे बच्चों के साथ एक छोटे से गाँव में रहता था। John के पास एक सुंदर खेत था, जिसमें उन्होंने अपने परिवार और समुदाय को प्रदान करने के लिए लगन से काम किया। एक दिन अपने खेतों में काम करते हुए John को एक टूटी पंख वाली एक छोटी सी चिड़िया मिली। उसने सावधानी से पक्षी को उठाया और घर ले गया। उन्होंने पक्षी के लिए एक आरामदायक घोंसला बनाया और अत्यंत सावधानी से उसकी चोटों की देखभाल की। जैसे जैसे दिन बीतते गए, पक्षी ने धीरे धीरे अपनी ताकत वापस पा ली और फिर से उड़ सका। हालाँकि यह खेत नहीं छोड़ा। इसके बजाय यह John के करीब रहा और जहाँ भी वह गया, उसका पीछा किया। John एक नया साथी पाकर खुश था। एक सुबह John ने देखा कि पास के एक खेत से धुआँ उठ रहा है। उसने जल्दी ही महसूस किया कि आग लग गई थी और किसान और उसका परिवार खतरे में था। बिना किसी हिचकिचाहट के John उनकी सहायता के लिए दौड़ा, उन्हें आग की लपटों से बचाया। जब गाँव वालों ने John से पूछा कि वह आग के बारे में कैसे जानता है, तो उसने उस छोटी चिड़िया की ओर इशारा किया, जो उसका ध्यान आकर्षित करने के लिए बुरी तरह से चहक रही थी। पक्षी ने खतरे को भांप लिया था और दूसरे परिवार को बचाने के लिए John को समय रहते सतर्क कर दिया था। गाँव वाले चिड़िया की सूझबूझ और John की बहादुरी से चकित थे। उन्हें दूसरों की मदद करने के महत्व का एहसास हुआ और कैसे सबसे छोटा जीव भी बड़ा प्रभाव डाल सकता है। कहानी का नैतिक यह है कि दया और करुणा अप्रत्याशित मित्रता बना सकते हैं और बहादुरी के कार्यों को जन्म दे सकते हैं। दयालुता का कोई भी कार्य, चाहे कितना भी छोटा क्यों ना हो, किसी का ध्यान नहीं जाता है और यह दूसरों पर एक लहरदार प्रभाव डाल सकता है, उन्हें ऐसा करने के लिए प्रेरित कर सकता है।